Hi guys, I am Priyanka, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं Bournvita से chocolate, और वो भी सिर्फ तीस रुपए में। ये chocolate बहुत ही यम्मी लगते हैं, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो इस Christmas पर ये chocolate आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए। तो chocolate बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे पैन रख दिया है गर्म होने के लिए, और मैंने यहाँ पे आधा बाउल पानी का यूज़ किया है। और यहाँ पे हम एक बाउल चीनी ले लेंगे और दोनों को अच्छी तरीके से मेल्ट कर लेंगे। गैस हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं रखना है। और इसे अच्छे से मेल्ट होने तक इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे और इसमें अच्छा सा उबाल आने तक इसका थोड़ा वेट कर लेंगे। और ये देखिए चीनी हमारी घुलना स्टार्ट हो गई है, देखिए थोड़ा थोड़ा मेल्ट होने लग गई है। और ये देखिए इसमें परफेक्ट उबाल आ चुका है, बहुत अच्छा सा। अब हम गैस को बिल्कुल स्लो फ्लेम पे कर देंगे और स्लो फ्लेम करने के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। और ये देखिए गैस हमने बिल्कुल स्लो फ्लेम कर दिया है। अब हम इसे चेक कर लेंगे कि चाशनी हमारी बराबर बनी या नहीं बनी। तो उसके लिए हम थोड़ा सा ऐसा हाथ से लेकर चेक कर लेंगे। ये बिल्कुल एक स्ट्रिंग की तरह होनी चाहिए, बिल्कुल एक टार की तरह बननी चाहिए। तो ये देखिए परफेक्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसमें नींबू का जूस डाल देंगे। यहाँ पे मैंने एक चौथाई नींबू का जूस लिया है। इसे डालने से आपकी चाशनी खट्टी नहीं होगी, बल्कि ये चाशनी थोड़ी ठंडी होने पे जमे ना, इसके लिए हम नींबू का यूज़ करते हैं। तो नींबू के जूस को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें Butter डाल देंगे। यहाँ पे मैंने वन टेबलस्पून Butter लिया है और Butter को अच्छी तरीके से चीनी में मेल्ट कर लेंगे और इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छी तरीके से मेल्ट ना हो जाए। और गैस हमें मीडियम फ्लेम पे ही रखना है। और ये देखिए ये भी अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें Milk powder डाल देंगे। यहाँ पे मैंने to two tablespoon milk powder लिया है। अगर आपके पास Milk powder अवेलेबल ना हो तो इसकी जगह आप चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर चावल का आटा ना हो तो इसे घर पे चावल धोकर सुखाकर आप बना सकते हैं। और ये देखिए मेल्ट हो चुका है, ये भी अच्छे से मिक्स हो चुका है। और इसमें मैंने Bournvita डाल दिया है। Bournvita मैंने मिक्सचर ग्राइंडर जार में पीस लिया था तीस से चालीस सेकेंड के लिए, जिसमें इसमें जो छोटे छोटे बॉल्स होते हैं बिल्कुल अच्छी तरीके से पाउडर फॉर्म में हो जाए। और अब हम इसे अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। इसमें एक भी लम्स नहीं होनी चाहिए और इसे कंटिन्यूस चलाते रहेंगे जब तक इसके लम्स पूरे चले ना जाए अच्छे से। और इसे गैस आपको स्लो फ्लेम पे ही रख के करना है। कंटिन्यूस चलाने से बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं होगा। और ये देखिए हमने गैस बंद कर दिया है। गैस बंद करने के बाद इसे दो से तीन मिनट के लिए चलाना है। अब हम इसमें इसे मोल्ड में डाल देंगे। मैंने यहाँ पे सिलिकॉन का chocolate मोल्ड लिया है। अगर इसकी जगह आप जो chocolate बॉक्स में जो रैपर निकलता है उसमें भी आप इसे सेट करने रख सकते हैं chocolate को, तो ज़रूरी नहीं है आपके पास मोल्ड हो।
तो इसे हम अच्छे से फील कर लेंगे और इसे हम टैप कर लेंगे जिसमें कि इसमें एयर बबल्स ना हो और इसे एक घंटा फ्रिज में हम रख देंगे सेट होने के लिए। और जो बाकी हमारी चॉकलेट्स बच गई थी उसके मैंने चॉकलेट्स बॉल्स बना लिए, इसे भी साथ में फ्रिज में रख देंगे। और ये देखिए आफ्टर वन आवर हमारी chocolate बिल्कुल सेट हो चुकी है। अब हम इसे मोल्ड से निकाल लेंगे। देख सकते हैं कितने इजीली मोल्ड से निकल रही है और कितनी टेस्टी दिख रही है चॉकलेट्स। तो अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए जिससे कि मेरी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। और ऐसी ही ईजी और क्विक रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। ऐसी ही आपको अमेजिंग रेसिपीज़ देखने को मिलेगी मेरे चैनल पर। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे चॉकलेट्स बनके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ इसे घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे बनाकर घर पे इंजॉय करिए इस क्रिसमस पे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में ऐसी ही अमेजिंग रेसिपीज़ के साथ। Merry Christmas friends, good bye, thanks for watching.